Welcome crypto traders, एक नए शानदार वीडियो में आप लोगों का स्वागत है। जिस तेज़ी से यार bitcoin सत्ताईस हज़ार पर पहुंचा है और जिस टाइप से संभावना है कि मन इस साल के एंड तक नवंबर दिसंबर तक इसके चालीस हज़ार पहुंचने का यहां पर जो अनुमान है वो लगाया जा रहा है। तो ऐसे में यार पूरा क्रिप्टो मार्केट ग्रीन में है और Shiba Inu भी उसी तर्ज पर चल रही है। इसी बीच एक खबर निकल कर आई है जो कि यार chat GPT AI artificial intelligence आप लोग सब जानते हैं, इससे परिचित है। उनके द्वारा एक न्यूज निकली है कि यार चैट जीपीटी भविष्यवाणी करता है कि जो शिब टोकन है वो ज़ीरो पॉइंट नाइन डॉलर, समझ रहे हैं ना, पॉइंट नाइन डॉलर तक पहुंचेगा। अब ये कब पहुंचेगा, आइए इस खबर को विस्तार देते हैं, क्योंकि चैट जीपीटी के इसलिए यहाँ पर जो दावा है वो पुख्ता होता है क्योंकि चैट जीपीटी किसी एक बंदे का नहीं है। ये जो एक्सपर्ट होनो जो इंटरनेट पर जितनी भी अपनी राय देते हैं, ओपिनियन देते हैं, उन सब का समग्र ये चैट जीपीटी आपको दिखाता है। आप लोग अगर चैट जीपीटी को बखूबी जानते हैं तो ये आप अच्छे से जानते होंगे ये बात मेरी। तो यहाँ पर मैं उसी चीज़ को विस्तार दे रहा हूँ। एक न्यूज़ है जिस जिसके हवाले से मैं यहाँ पर बोल रहा हूँ कि SHIB token chat GPT 0.9, अगर इस खबर को आगे हम विस्तार दें तो यहाँ पर बताया गया है कि कैसे इस खबर के कारण यहाँ पर एक बड़ी न्यूज निकल कर आ रही है। अगर इसको मैं बताऊँ तो शीबा टोकन जो कि अभी मूल्य बिंदु जीरो एट आसपास यहाँ पर चल रहा है इस प्राइस पर 73 पर, तो इसको पार करने पर संघर्ष कर रहा है। लेकिन 23 में एक महत्वपूर्ण अपडेट जो कि फरवरी में लोकप्रिय संपत्ति घट गई थी, उस बीच एआई इंटेलिजेंट चैट जीपीटी के पास एक नई प्रेडिक्शन है जो शिब टोकन को 0.9 डॉलर तक पहुंचा सकती है। चैट जीपीटी के अनुसार यार यहाँ पर इन्होंने बताया है, अगर इस खबर को और विस्तार दे तो चैट जीपीटी के अनुसार कुछ घटनाएं इस क्रिप्टो करेंसी के लिए तेज़ी को गति दे सकती है। यहाँ पर अगर देखें तो चैट जीपीटी के अनुसार Shiba Inu को पॉजिटिव भावना में अचानक उछाल और नई साझेदारी की ओर बढ़ते हुए अपनाने की आवश्यकता है। यानी कि दो चीज़ों पर ये फोकस कर रहा है। अगर Shiba Inu को पहुंचना है आगे तक, ये पाँच जीरो ख़त्म करना है तो इनको पॉजिटिव भावना लाना पड़ेगी इन्वेस्टरों के बीच में, क्योंकि अभी डमाडोल है, कस्ट इन्वेस्टर डमाडोल है, वो कंफ्यूज है कि यार करा क्या जाए। जिनके पास होल्डिंग है वो तो होल्ड लेके बैठे हुए हैं, लेकिन नए यहाँ पर ट्रेडिंग वॉल्यूम नहीं हो पा रहे हैं। और जो ट्रेडिंग वॉल्यूम यहाँ पर आपने देखे हुए थे वो सब ब्लू व्हेल के थे, वो बड़े-बड़े मिलियन सौ में ट्रांजेक्शन थे, तो उस कारण से वॉल्यूम यहाँ पर इंक्रीज होता हुआ दिख रहा था। तो यहाँ पर जो छोटे इन्वेस्टर है, क्योंकि यार वो मिलियंस की संख्या में होते हैं, और जो ये ब्लू व्हेल होते हैं वो थाउजेंड की संख्या में भी नहीं होते यार, उनके भले ट्रांजेक्शन बड़े हो। तो ऐसे में यार यहाँ पर कहने का मतलब है कि पॉजिटिव भावना अचानक उछाल लाना पड़ेगा, नई साझेदारी की ओर बढ़ना रहेगा, क्योंकि नई साझेदारी जैसे कि बहुत सारे पेमेंट गेटवे जिनके जो Shiba Inu को एज ए ट्रांजेक्शन में एक्सेप्ट करेंगे, तो ऐसी बहुत सारी साझेदारी इनकी को करना पड़ेगी। और अधिक दिलचस्प बात यह है कि चैट जीपीटी के पास एक समय सीमा भी है शिब को एक मूल्य तक पहुंचाने के लिए, और इसीलिए इस मीम को इस मीम कॉइन में अगले छः से बारह महीनों के भी तेज़ी से उछाल आ सकता है। यहाँ पर ये संभावनाएं इन्होंने बताई है। तो एक अच्छी खबर है अगर ऐसा हो जाता है तो यार यहाँ पर इसी न्यूज़ को अगर आप और आगे देखें तो एक ट्वीट भी यहाँ पर लूसी के द्वारा आया था, तो इस खबर को अगर विस्तार दे तो यहाँ पर इन्होंने बताया है कि मध्यम अवधि के विकास में एआई चैटबॉट का कहना है कि यदि क्रिप्टो करेंसी बाजार में तेज़ी बनी रहती है, जैसे कि बिटकॉइन के साथ हो रहा है, सिप टोकन जलाना और यूज़रकर्ताओं के बीच हासिल करना जारी रखता है, तो एक से दो वर्षों के भीतर जो प्राइस है वो $0.9 तक पहुंच सकती है। तो यहाँ पर इन्होंने दो तीन चीज़ों पर फोकस किया है। एक तो कि मार्केट अच्छा रिस्पॉन्स दे, जैसे बिटकॉइन सत्ताईस हज़ार पर पहुंच गई तो उसका इम्पैक्ट आपने शिबा की प्राइस पर कुछ शुरुआती दिनों में देखा था, हालांकि वापस वो नीचे चले गया, लेकिन कुछ कमबैक यहाँ पर ये यहाँ पर देखने को मिला था। दूसरा ये नई साझेदारी हो जाए। तीसरा ये कि यार यहाँ पर अभी एक चीज़ और जो मोस्ट इम्पोर्टेंट है वो अगर हो जाती है तो और ज़्यादा आपको फ़ायदा मिलेगा। तो यहाँ पर तीन से पाँच साल की अवधि में यदि सिप की इकोसिस्टम महत्वपूर्ण विस्तार होता है तो यूज़रकर्ताओं और निवेशकों को आकर्षित कर सकता है और संभावित कीमत $0.9 तक पहुंच सकती है। तो यहाँ पर एक चीज़ पे फिर फोकस कर रही है, क्योंकि यूज़रकर्ताओं को एक पॉजिटिव सेंटिमेंटल मिलना चाहिए तो इसका इम्पैक्ट मिलेगा। और एक मोस्ट इम्पोर्टेंट न्यूज़ यहाँ पर एक निकल कर आई थी, वो और देख लीजिए, जो इनकी लूसी है उन्होंने यहाँ पर एक ट्वीट किया था। ट्वीट में क्या था कि शिबेरियम के यूज़रकर्ताओं का शिबा कीमत जो कीमत है उसमें मदद मिल सकती है। यहाँ पर इस ट्वीट को हम अगर ध्यान से देखें तो लूसी ने हाल ही में एक्स से संपर्क किया और यूज़रकर्ताओं से एक्सचेंजों के बजाय शिबेरियम पर अपनी डिजिटल संपत्ति स्टोर करने के लिए कहा था। यहाँ पर पूछने वाली बात यह है कि यार एक्सचेंजों के हिसाब से यहाँ पर अगर हम देखें तो लूसी का कहना था कि जितने भी हम चैट जीपीटी पर ट्रांजेक्शन करते हैं यानी कि प्रति लेन देन पर आधारित होती है और यहीं पर बर्निंग की जो होती है प्रोसेस चलती है, यानी कि बर्न प्रति लेन देन प्रति ट्रांजेक्शन पर आधारित है। जितने अधिक लोग शिबेरियम का उपयोग करेंगे उतने ही अधिक सिप टोकन प्रचलन से हटा दिए जाएंगे। अगर इस ट्वीट को आपने भी देखा हो तो इसमें स्पष्ट उन्होंने कहा था कि जितने ट्रांजेक्शन होंगे उतने ही सिप टोकन बर्न कर दिए जाएंगे। हालांकि इसके अतिरिक्त तो कुछ अफवाहों के अनुसार शिबा टोकन एक नए बर्न मैकेनिज्म पर काम कर रही है।
इस बात को उन्होंने पूरी तरीके से निराधार बता दिया है। हालांकि बर्न मैकेनिज्म की लॉन्च तिथि के बारे में उन्होंने जानकारी नहीं दी, उनके पास भी नहीं है। तो ओवरऑल कहा जाए तो यही बात निकल कर आती है कि बर्निंग की इसी दर को ये फॉलो करेंगे। तो कहने का मतलब जैसे जैसे कुछ महीनों के बाद जो शिबेरियम है वो यहाँ पर ट्रांजेक्शन का वॉलेट बढ़ेगा, जितने भी वॉलेट क्रिएट होंगे, ट्रांजेक्शन होगा शिबेरियम पर, तो उतने ही शिब टोकन के साथ पॉजिटिव इम्पैक्ट पड़ेगा और उतने ही टोकन बर्न होंगे तो क्वांटिटी कम होगी, टोटल सप्लाई कम होगी, तो इस कारण से भी प्राइस तेज़ी से बूस्ट होगी। और मैंने तीन चार पॉइंट्स आपको बता ही दिए, तो इतने सारे मेजर अगर पॉइंट्स यहाँ पर क्लियर हो जाते हैं तो यार शिबा टोकन 0.9 तक आसानी से पहुँच सकता है और आप मिलियन मिलीनियर बन सकते हैं। तो इस वीडियो को यार यहीं पर विस्तार रोकते हैं। आई होप वीडियो एंजॉय किया होगा। मिलते हैं नए वीडियो में। Good bye.